बिहार पुलिस के थाना स्तर पर मूलभूत क्रियाकलापों में बुनियादी परिवर्तन। बिहार पुलिस अपने क्रियाकलाप शैली में लगातार तकनीक का सहयोग लेकर अपने कार्य को अधिक पारदर्शी तथा विश्वसनीय बनाते हेतु तत्पर है। बिहार पुलिस डिजिटलाइज्ड होने की दिशा में अग्रसर है। इसकी जानकारी अपर पुलिस महानिदेशक JS Gangwar ने दी है। राज्य के 664 थानों में जहां CCTNS परियोजना पूर्णतः कार्यरत है, उन थानों में CCTNS portal पर प्राथमिकी पूर्व से अपलोड की जा रही है। अब प्राथमिकी के साथ साथ थाना दैनिक भी अपलोड की जाएगी। 5 दिसंबर 2023 से patna jila में CCTNS portal पर अब थाना दैनिक अपलोड की जाएगी।
एक नया महत्वपूर्ण निर्णय लिया था इस साल।
रिसीव लेते भी नहीं है, लौटा देते हैं मतलब उसकी क्या व्यवस्था हो?
ये मैं आपको बता रहा हूँ, आपने जो प्रश्न उठाया उस प्रश्न का अगर कोई सबूत या कोई ऐसा अभिलेख आपके पास में तो बताइए। ये जनरल आरोप है कि ऐसा नहीं होता। मैं कहता हूँ ऐसा हो रहा है और जो भी आवेदक जा रहे हैं उनको एक थाने पर न केवल बैठने के लिए कहा जाता है बल्कि उनके आवेदन की रिसीविंग भी दी जाती है, उसके आवेदन पर क्या कार्रवाई हुई, अगर ज़रूरत होगी तो इसको CCTNS या किसी अन्य डिजिटल तरीके से और हम किस तरीके से इंटीग्रेट कर देंगे वो भी हम इसको देखेंगे। अभी सारे अभिलेखों को, दो महत्वपूर्ण अभिलेख हैं, स्टेशन डायरी और FIR, इन दोनों को हमने डिजिटाइज करने ये।
रिसीव लेते भी नहीं है।